दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप बड़ी एज वाले लोगों का birth certificate online कैसे बना सकते हो। मैंने पिछली एक वीडियो में बताया था कि आप बच्चों का birth certificate online कैसे बना सकते हो, तो उसके नीचे काफी लोगों ने कमेंट किया कि भाई हमारा एज ज्यादा है, अठारह प्लस है, बीस प्लस है, पच्चीस प्लस है, हम अपना कैसे birth certificate बनाएं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए ही बताने वाला हूं कि आप अपना birth certificate कैसे ऑनलाइन बना सकते हो। लेकिन गाइस यहाँ पे एक प्रॉब्लम यह है कि जिस गवर्नमेंट की वेबसाइट के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूं उस वेबसाइट पे अभी सभी स्टेट ऐड नहीं हुए हैं। तो अभी धीरे धीरे करके वहां पे सभी स्टेट ऐड हो रहे हैं, वहां पे अभी कुछ लिमिटेड स्टेट ही ऐड हुए हैं। तो आपको सबसे पहले चेक करना है कि आपका स्टेट उसमें ऐड हुआ है या फिर नहीं हुआ है, फ्यूचर में होगा। तो ये सब दोस्तों आपको चेक करना है, उसके बाद ही आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो कंप्लीट प्रोसेस जानने के लिए बस आप इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहो। दोस्तों सबसे पहले आपको गवर्नमेंट की इस वाली वेबसाइट पे आना पड़ेगा, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, उस पर क्लिक करके आप यहाँ पे आ सकते हो। एंड यहाँ पे आके सबसे पहले आपको रजिस्टर के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे रजिस्टर्ड योरसेल्फ, आपको एक छोटा सा फॉर्म फिलअप करना है एंड रजिस्टर करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना फुल नेम डालना है। फुल नेम डालने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालनी है। ईमेल आईडी के साथ साथ आपको अपना मोबाइल नंबर भी यहाँ पे डालना है। एंड यहाँ पे नीचे दोस्तों एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है, अपना कोई भी पासवर्ड। एंड यहाँ से आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, आप किस स्टेट में बिलोंग करते हो, यहाँ पे सभी स्टेट मिल जाते हैं। एंड ये कैप्चा आपको फिलअप करना है एंड उसके बाद सबमिट के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करते ही दोस्तों आपके email I D and mobile number दोनों पे एक एक ओ टी पी भेजा जाएगा। वह ओ टी पी दोस्तों आपको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद वैलिडेट के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करते ही आप सक्सेसफुली अपना जो अकाउंट है वो क्रिएट कर लोगे। अब दोस्तों आपको इसे यहाँ से कट कर देना है एंड यहाँ पे अब हमें लॉगिन करना है, ठीक है। लॉगिन के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी एंड साथ में दोस्तों यहाँ पे पासवर्ड और ये जो कैप्चा है इसे यहाँ पे फिलअप करके लॉगिन कर लेना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे लॉगिन कर लेते हो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाता है। अब यहाँ पे क्या करना है, अप्लाई फॉर सर्विसेज के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करते हो यहाँ पे व्यू ऑल अवेलेबल सर्विस के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करते ही आपके सामने सभी सर्विस आ जाएंगी। अब आपको यहाँ पे व्यू जो है, ये जो व्यू है इसे आपको ऑल सेलेक्ट कर लेना है। ऊपर ऑल दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है एंड उसके बाद सर्च के ऊपर जाना है। यहाँ पे दोस्तों आपको टाइप करना है birth, B I R T H. ये जैसे आप लिखोगे गाइस यहाँ पे आपको चार सर्विस देखने को मिल जाएंगे, आप यहाँ पे देख सकते हो। अब ये चार सर्विस का यूज करके आप birth certificate के लिए अप्लाई कर सकते हो, आप यहाँ पे खुद ही देख लीजिए गाइस। लेकिन इसमें कंडीशन एक है गाइस, ये सिर्फ और सिर्फ अभी चार स्टेट के लिए है, जैसे कि मणिपुर हो गया, फिर से मणिपुर हो गया, लद्दाख हो गए एंड मध्य प्रदेश।
यहाँ पे देखें तो टोटल अभी तीन स्टेट ऐड हुए हैं, लेकिन बाकी के जो स्टेट है ना गाइस वो फ्यूचर में ऐड होने वाले हैं, ठीक है। कभी भी आपका स्टेट यहाँ पे ऐड हो सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों हम रूरल सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे ये सिलेक्ट करेंगे पूरा का पूरा जो फॉर्म है वो हमारे सामने आ चुका है। यहाँ पे आप देख लीजिए birth certificate का। अब सबसे पहले दोस्तों आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है। आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है, एग्जैक्ट डे मंथ ईयर आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। तो कैलेंडर के ऊपर हम क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे आप देख लीजिए बड़ी एज वालों का भी आप बर्थ डेट सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम दो हज़ार तीन एंड ओके, तो यहाँ पे हमने सिलेक्ट कर लिया है अपना। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, आप जो भी हो मेल फीमेल आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। नेम ऑफ चाइल्ड, अगर आप किसी बच्चे का बना रहे हो तो उसका नेम या फिर आप अपना नाम डाल दीजिए। एंड यहाँ पे आपको अपने पिताजी का नाम डालना है, उनका आधार नंबर अगर है तो आप यहाँ पे डाल सकते हो, अगर नहीं है तो ब्लैंक छोड़ दो। उसके बाद नीचे आओगे तो नेम ऑफ the mother, आपको अपनी माताजी का नाम आपको यहाँ पे डालना है एंड उनके पास आधार नंबर है तो आप यहाँ पे आधार नंबर भी आप उनका डाल सकते हो। उसके बाद आपको नीचे आना है एंड यहाँ पे आपको पेरेंट्स का एड्रेस डालना है, ठीक है। जब बच्चे का जन्म हुआ तो पेरेंट्स कहाँ पे थे उनका एड्रेस यहाँ पे आपको डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपको परमानेंट एड्रेस पूछा जाएगा तो आपको यहाँ पे परमानेंट एड्रेस सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका परमानेंट एड्रेस हो, तीन लाइन दिए गए हैं, तीनों लाइन में आपको फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ से आपको कंट्री चूज कर लेना है एंड उसके बाद यहाँ से स्टेट चूज कर लेना है एंड नीचे दोस्तों डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है। उसके बाद नीचे आपको अपना पिन कोड भी डाल देना है, यहाँ पे आप देख लीजिए पिन कोड आपको डाल देना है। एंड उसके बाद आपको प्लेस ऑफ बर्थ पूछा जाएगा, आपका जन्म कहाँ पे हुआ था, घर पे हुआ था, हॉस्पिटल में हुआ था या फिर अदर्स, वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। हम यहाँ पे हॉस्पिटल सेलेक्ट कर लेते हैं, हॉस्पिटल में जन्म हुआ था एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। एंड उसके बाद हॉस्पिटल कौन सा था, गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट, वो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है एंड यहाँ पे दोस्तों आपको नेम ऑफ हॉस्पिटल, आपको हॉस्पिटल का नेम यहाँ पे डालना है। अगर आपका जन्म घर पे हुआ था तो आपको ये सब ऑप्शन नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, ये डिस्ट्रिक्ट दोस्तों आपको हॉस्पिटल का सिलेक्ट करना है। उसके बाद ग्राम पंचायत भी आपको हॉस्पिटल का ही यहाँ पे सेलेक्ट करना है, ब्लॉक आपको हॉस्पिटल का यहाँ पे डाल देना है जो भी है। एंड उसके नीचे दोस्तों इन्फॉर्मेंट्स एड्रेस पूछा जा रहा है, सॉरी नेम पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे आपको उसका नेम डाल देना है। एंड उसके बाद इन्फॉर्मेंट्स एड्रेस, ठीक है, वो सब आपको यहाँ पे डालना है हॉस्पिटल का। जैसे आप दोस्तों नीचे आओगे तो यहाँ पे दोस्तों आपसे पूछा जाएगा नेम ऑफ टाउन विलेज, ये आपको दोस्तों अपनी माताजी का डालना है, उनका जो भी टाउन विलेज था ना उसकी डिटेल आपसे यहाँ पे पूछी जा रही है। तो सबसे पहले यहाँ पे टाउन विलेज का नाम डाल दो एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है टाउन है या फिर विलेज है, वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लो। उसके नीचे दोस्तों आओगे तो यहाँ से आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ से आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आप देख लीजिए सभी डिस्ट्रिक्ट हैं वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लो। उसके बाद यहाँ पे रिलीजन पूछा जाएगा तो माता जी जो भी हैं, हिंदू मुस्लिम जो भी हैं वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लो। उसके बाद जैसे आप नीचे आओगे तो यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा आपके पिताजी ने कितनी पढ़ाई करी है, एजुकेशन लेवल क्या है, वो आप यहाँ पे उनका डाल दो।
उसके बाद दोस्तों आपसे माताजी का एजुकेशन लेवल पूछा जाएगा। यहाँ पे आप देख लीजिए थर्टीन नंबर में, तो आपको यहाँ पे अपनी माताजी का एजुकेशन लेवल डालना है, जहाँ तक उन्होंने स्टडी करी है। उसके बाद यहाँ पे फादर्स ऑक्यूपेशन पूछा जा रहा है, पिताजी क्या करते हैं वो आपको पूरी डिटेल यहाँ पे डालनी है। माताजी क्या करती हैं वो आपको यहाँ पे डालना है। कुछ नहीं करती तो आप हाउसवाइफ डाल सकते हो। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिया गया है एज ऑफ मदर, जब उनकी शादी हुई गाइस तो उनका एज कितना था वो आपको यहाँ पे डालना है। इस बात का आप ध्यान रखना, जब उनकी शादी हुई थी तब यहाँ पे आपको दिया गया है, आप इसे रीड कर लेना, उसके बाद आप यहाँ पे डाल देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपसे सत्रहवें नंबर में पूछा जा रहा है एज ऑफ मदर, जब बच्चे का जन्म हुआ तो उस टाइम माताजी का क्या एज था वो आपको यहाँ पे डालना है, जब बच्चे का जन्म हुआ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नंबर ऑफ चिल्ड्रंस पूछा जा रहा है, माताजी के टोटल कितने बच्चे हैं, एक है, दो है, तीन है, वो आप यहाँ पे डाल दो, ठीक है। अभी तक टोटल जितने हैं वो आपको यहाँ पे भरना है। उसके नीचे जब आप आओगे बीसवें नंबर में तो यहाँ पे मेथड ऑफ डिलीवरी पूछा जाएगा। डिलीवरी कैसी थी, नॉर्मल थी, जो भी थी गाइस वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लो, ठीक है। यहाँ पे हमने नॉर्मल सेलेक्ट कर लिया है। एंड यहाँ पे type of attention of delivery पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको सेलेक्ट कर लेना है। डॉक्टर्स वगैरह थे डिलीवरी के टाइम तो आप सेलेक्ट कर सकते हो, या फिर जो भी था गाइस वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लो। हम यहाँ पे डॉक्टर सेलेक्ट कर लेते हैं। एंड नीचे आएंगे तो यहाँ पे बर्थ वेट पूछा जाएगा, जब बच्चे का जन्म हुआ तो उसका वेट कितना था, या फिर जब आपका जन्म हुआ था तो आपका वेट जो भी था वो डाल दीजिए। Duration of pregnancy in week आपको यहाँ पे डालना है, पूरा का पूरा यहाँ पे बाईसवें नंबर में डिटेल डालनी है। उसके बाद अप्लाई टू the office, ठीक है, उसका आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। लोकेशन टाइप सेलेक्ट करना है, जिला परिषद सेलेक्ट करना है एंड उसके बाद इसे आपको कर देना है ओके। तो यहाँ पे हम ये सब बाद में करेंगे। एंड ये जो कैप्चा है इसे यहाँ पे आपको फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद दोस्तों बस आपको इसे सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। सबमिट करते ही दोस्तों आपके सामने पूरा का पूरा जो फॉर्म है वो आ जाता है। यहाँ पे आप देख लीजिए पूरा का पूरा फॉर्म आ गया जो हमने डिटेल अभी तक डाली है। ये पूरी डिटेल आप एक बार चेक कर लो। चेक करने के बाद दोस्तों अगर आपको लगता है कुछ गलत है तो यहाँ पे दोस्तों नीचे एडिट का बटन दिया गया है, आप एडिट कर सकते हो। एंड अगर आप चाहते हो फिर से फॉर्म फिलअप करना तो इसके ऊपर आप क्लिक करके फिलअप कर सकते हो। एंड अगर आप डॉक्यूमेंट डालना चाहते हो तो यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे दो डॉक्यूमेंट डालने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करना है एफिडेविट। यहाँ पे आपको जो मजिस्ट्रेट है उनसे आपको एक एफिडेविट बनवा लेना है, वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से दोस्तों आपको फाइल क्लिक करके अपलोड कर देनी है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे डिस्चार्ज स्लिप दिया गया है, जब भी माताजी डिस्चार्ज हुई थी हॉस्पिटल से तो जो स्लिप था उसकी फ़ोटो क्लिक करके आपको यहाँ पे अपलोड करनी है, ठीक है। यहाँ पे आप देख लीजिए, अगर बच्चे का जन्म घर पे हुआ था तो ये सब डालने की जरूरत ही नहीं है। उसके बाद आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करते ही दोस्तों ये आपके पूरा का पूरा यहाँ पे अपलोड हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों आपको डायरेक्टली क्या करना है, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट के ऊपर क्लिक करते हो यहाँ पे आप देख लीजिए आपको दोस्तों एक रिसिप्ट मिल जाएगा।
इस रिसिप्ट में दोस्तों आपको एक रेफरेंस नंबर यहाँ पे दिया जाएगा, जिस रेफरेंस नंबर को आप कॉपी कर सकते हो या फिर बोल सकते हो फोटो क्लिक करके रख लो। इसी से आप अपने एप्लीकेशन को ट्रैक करोगे। यहाँ पे आप देख लीजिए, इसे प्रिंट करने का भी ऑप्शन आता है। इसे चाहिए तो आप यहाँ पे नीचे प्रिंट का ऑप्शन दिया गया है, प्रिंट करके आप रख सकते हो। पी डी एफ में आप इसे एक्सपोर्ट करके रख सकते हो। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्लिप है, ठीक है, आपको इसे संभाल के रखना है। एंड स्टेटस चेक करने के लिए आपको यहाँ पे आना है, ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस के ऊपर क्लिक करना है एंड रेफरेंस नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। तो हम रेफरेंस नंबर डाल देते हैं, गेट डाटा के ऊपर क्लिक करते हैं। एंड गाइस यहाँ पे आप देख लीजिए हमारा जो एप्लीकेशन था वो यहाँ पे आ चुका है। करंट स्टेटस इनिशिएटेड दिखा रहा है, अभी अभी हमने अप्लाई किया है। तो इस प्रकार दोस्तों आप अपना स्टेटस भी चेक कर सकते हो एंड बोल सकते हो ना, थोड़ा सा दस बीस दिन का आपको समय देना है, उस दिन बाद दोस्तों आपका जो birth certificate है वो बन के रेडी हो जाएगा। एंड फिर दोस्तों बड़े ईजी तरीके से आप जाके ले सकते हो या फिर डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। Thank you guys, bye bye and take care.